पांचवें चरण की वोटिंग से पहले Uttar pradesh में राजनीतिक समीकरण तेजी से बदल गए हैं। रघुराज प्रताप सिंह Raja Bhiya जो चुनाव से पहले चौथे चरण की वोटिंग से पहले तक न्यूट्रल बता रहे थे खुद को, उनकी पार्टी ने प्रतापगढ़ की सीट पर अपना समर्थन समाजवादी पार्टी यानी इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी को दे दिया है। अब Raja Bhiya की पार्टी और उनके कार्यकर्ता प्रतापगढ़ की सीट पर बीजेपी के खिलाफ वोट मांगेंगे और समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी एसपी सिंह पटेल की मदद करते हुए नजर आएंगे। प्रतापगढ़ में जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के जिलाध्यक्ष राम अचल वर्मा ने यह समर्थन पत्र वहां समाजवादी पार्टी को सौंप दिया है। राम अचल वर्मा ने यह भी बताया कि Akhilesh यादव की रैली में, Akhilesh यादव की जो रैली 23 मई को प्रतापगढ़ में है, वहां जनसत्ता दल के कई पदाधिकारी और कार्यकर्ता अपने साथ हजारों समर्थकों को लेकर उस रैली में पहुंचेंगे और Akhilesh यादव को समर्थन करेंगे, उनकी पार्टी के प्रत्याशी का समर्थन करेंगे। दोस्तों, ये तो खबर है, लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि वो Raja Bhiya जो अभी तक न्यूट्रल थे, जिनका कहना था कि उन्होंने अपने समर्थकों से कह दिया है कि जिसको वोट देना हो उसको वोट दें, आखिर अचानक Raja Bhiya की पार्टी में यह क्या हुआ कि Raja Bhiya की पार्टी ने समाजवादी पार्टी को अपना समर्थन दे दिया?
अभी जो निर्णय हुआ है कि इस लोकसभा चुनाव में जिनको जहां मतदान करना हो, आशीर्वाद देना हो, वो दें।
तो दोस्तों, इसके पीछे की वजह यह समझ में आती है कि अनुप्रिया पटेल, केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल जो भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी हैं, एनडीए में हैं, वो जब कौशाम्बी की सीट पर प्रचार करने आई तो उन्होंने जो भाषा Raja Bhiya के लिए इस्तेमाल की, जिस तरह से उन्होंने Raja Bhiya को उनकी ही धरती पर आकर ललकारा, वो Raja Bhiya के समर्थकों को अखर गया। इसके बाद Raja Bhiya के समर्थकों ने Raja Bhiya से ये मांग की कि वो अपना स्टैंड क्लियर करें और अनुप्रिया पटेल के बयान का मुंहतोड़ जवाब ईवीएम से ही दिया जाए।
से पैदा नहीं होता, ईवीएम के बटन से पैदा होता है। तो ऐसे स्वघोषित राजाओं को जिन्हें लगता है कि गुंडा हमारी जागीर है, उनके भ्रम को तोड़ने का अब आपके पास एक बहुत बड़ा सुनहरा अवसर आ चुका है।
इसके बाद खबर आई कि Raja Bhiya की पार्टी के कुछ समर्थक और कुछ नेता मिर्जापुर पहुंच गए हैं, जहां वो अनुप्रिया पटेल के खिलाफ चुनाव प्रचार करेंगे। और अब खबर ऐसी भी है कि Raja Bhiya भी मिर्जापुर और रॉबर्ट्सगंज की सीट पर अपना दल के प्रत्याशियों का विरोध करेंगे, यानी मिर्जापुर से अनुप्रिया पटेल और रॉबर्ट्सगंज की सीट से रिंकी कोल का विरोध Raja Bhiya और उनकी पार्टी के कार्यकर्ता करते हुए नजर आ सकते हैं। फिलहाल कौशाम्बी की सीट का मतदान खत्म हो चुका है और अब Raja Bhiya के प्रभाव वाली दो सीटों पर मतदान 25 मई को होना है, जिनमें प्रतापगढ़ और प्रयागराज की सीट शामिल है। और इन दोनों सीटों पर माना जा रहा है कि Raja Bhiya ने अपना समर्थन इंडिया गठबंधन को दे दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ सुल्तानपुर में मजबूत दखल रखने वाले बाहुबली सोनू सिंह, जो विधायक भी रहे हैं, यानी चंद्रभद्र सिंह सोनू, वो भी समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए हैं। अंदर खाने के सोर्सेस का यह भी कहना है कि सोनू सिंह को समाजवादी पार्टी में शामिल कराने की पटकथा Raja Bhiya ने लिखी है और Raja Bhiya के ही कहने पर सोनू सिंह समाजवादी पार्टी में शामिल हुए हैं। यानी Raja Bhiya की वजह से Uttar pradesh में 4 से 5 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी की बुरी हार हो सकती है। दोस्तों, Raja Bhiya पर भारतीय जनता पार्टी ने भी खूब डोरे डाले थे। अमित शाह ने बेंगलुरु में उनसे मुलाकात की थी, लेकिन मुलाकातें बेनतीजा रहीं। Raja Bhiya उसके बाद न्यूट्रल रहे, लेकिन अनुप्रिया पटेल के बयान ने Raja Bhiya को न्यूट्रल रहने से रोक दिया और अब Raja Bhiya की पार्टी प्रतापगढ़ में इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी का समर्थन करेगी और भारतीय जनता पार्टी के जो मौजूदा सांसद हैं और प्रत्याशी हैं संगम लाल गुप्ता, उनकी हालत प्रतापगढ़ में अब खराब हो गई है। दोस्तों, प्रतापगढ़ वो सीट है जहां पिछली बार 2019 के चुनाव में Raja Bhiya ने अपना प्रत्याशी उतारा था। अक्षय प्रताप सिंह गोपाल जी इस सीट पर चुनाव लड़े थे और उनको 46,000 वोट मिले थे। तो क्या Raja Bhiya के इस तरीके से समर्थन कर देने से अब प्रतापगढ़ की चुनाव की लड़ाई बेहद रोचक हो गई है और समाजवादी पार्टी के जो प्रत्याशी हैं एसपी सिंह पटेल, क्या उनकी स्थिति पहले से ज्यादा बेहतर हो गई है? ये तो 4 जून को पता चलेगा, लेकिन फिलहाल Raja Bhiya की वजह से पूर्वांचल का चुनाव बेहद दिलचस्प और बेहद रोचक हो गया है।